नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका smartstocktraders मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज जो वीडियो मैंने बनाया है आपके लिए, उसका शीर्षक है कंपाउंडिंग का बेनिफिट हम ज़िंदगी में कैसे उठाएं। ध्यान से दुखी वीडियो को देखिएगा। ज़िंदगी में तो हम बेनिफिट उठाएंगे ही उठाएंगे, साथ में हम ETF इन्वेस्टिंग में भी इसका बेनिफिट कैसे उठाएंगे दोनों चर्चा करेंगे। वीडियो पे बने रहिएगा दोस्तों। और हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ETF का छोटा सा ट्रेडिंग कोर्स है, नंबर यहाँ पे फ्लैश आउट कर रहा होगा 6201514820। व्हाट्सअप करके हाई हेलो करके आप इंक्वायरी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये कि कंपाउंडिंग जो है वो क्या होता है, ठीक है। कंपाउंडिंग का मीनिंग जो है आपको पता होना चाहिए। कंपाउंड को अगर आप डिक्शनरी में खोजेंगे कि क्या मीनिंग है तो आपको क्या दिखाई देगा, ये पहले आपको सर्च करना है कंपाउंडिंग का मीनिंग क्या है। मैं आपको बिल्कुल सरल भाषा में बताऊंगा। कंपाउंडिंग का मतलब होता है यौगिक हो जाना। यौगिक हो जाना, ज़बरदस्त तरीके से गुना फल हो जाना, मतलब अपने आप को मल्टीप्लाई करना, क्रिएट करना और नया क्रिएशन करना और अपना सेल्फ प्रोडक्शन करना। यौगिक हो जाना, ज़बरदस्त गुना करना, क्रिएट करना और सेल्फ प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर देना। उदाहरण के लिए जैसे कोरोना वायरस ने किया और एक छोटे से वायरस ने पूरे के पूरे वर्ल्ड को बंद करा दिया, लॉकडाउन लगवा दिया पूरे संसार को एक छोटे से वायरस ने। इसको कहते हैं कंपाउंडिंग की पावर। आज ज़िंदगी के हर क्षेत्र में वर्षों तपस्या, वर्षों जो आप तपस्या करते हैं उसके बाद जो भी घटना घटे आपके ज़िंदगी के किसी भी क्षेत्र में, उसी को हम कंपाउंडिंग कहते हैं। इसमें क्या समझ में आता है, कंपाउंडिंग करने से पहले वर्षों की तपस्या लगती है, ठीक है। वर्षों की तपस्या के बाद जो घटना घटे उसी को आप कंपाउंडिंग कह सकते हैं। कंपाउंडिंग हैबिट्स जो हमारी है उसमें भी कंपाउंडिंग लगती है। कोई भी हैबिट है, दिन, महीने, साल, उसके बाद में वो हैबिट हमको ज़बरदस्त रिजल्ट देती है, चाहे वो गुड रिजल्ट हो चाहे वो बैड रिजल्ट हो, ठीक है। अपने हैबिट्स के बाद हमको जो रिजल्ट मिले उसको कंपाउंडिंग कह सकते हैं आप। अच्छा भी हो सकता है रिजल्ट, बुरा भी हो सकता है। ये टोटल आपके हैबिट पे डिपेंड करते हैं। अगर आपको पता नहीं है तो आपको मैं बता दूं कि जितने हैबिट्स होती हैं, बातें करते हैं, एक्टिविटीज़ आप करते हैं जाने अनजाने में, उन सब का कंपाउंडिंग इफेक्ट आपकी लाइफ के ऊपर में पड़ता है। हमारी लाइफ में या तो हम जीतते हैं, विन करते हैं, या हम हारते हैं।
और दोनों मज़े की बात यह कि स्टार्टिंग पॉइंट पे हम सब एक जगह खड़े होते हैं, लेकिन हमारी जो हैबिट्स हैं वो अच्छी हैं कि बुरी हैं, उसके हिसाब से हम या तो जीतेंगे, विन करेंगे या हम लूज़ करेंगे। उदाहरण के लिए मैं एक छोटा सा उदाहरण चा-, देना चाहूँगा, बिल्कुल प्रैक्टिकल है। मैंने एस I P start किया था दस पंद्रह साल पहले, कुछ आठ दस लोग थे हम लोग, हुंडई मोटर्स में मैं काम करता था, वहाँ हमने एस I P start किया। हैरानी की बात यह कि मेरे नौ के नौ दोस्तों ने बंद कर दिया, लेकिन मेरा अभी भी एस I P चल रहा है और काफ़ी अच्छा कॉर्पस बन गया है, जिसके बारे में मैं नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में कभी बताऊंगा आपको, मेरा गोल अचीव होने के बाद, क्योंकि उससे पहले मैं कोई भी बात बताना नहीं चाहता किसी को। लेकिन स्टार्टिंग में तो हम सब सेम होते हैं, और एक स्टेज के बाद जब विस्फोट होता है तब हमको रिजल्ट मिलता है। अभी अगर बात करें दोस्तों तो दुनिया में टोटल सात वंडर्स हैं। वंडर का मतलब होता है अजूबा, ठीक है। कितने अजूबे हैं? सात अजूबे हैं दुनिया में। लेकिन अल्बर्ट आइंस्टीन जो दुनिया के सदी के सबसे महान वैज्ञानिक हैं, उन्होंने लिख करके दिया है, लिख करके एट्थ वंडर बताया है किसको? कंपाउंड इंटरेस्ट को लिख के दिया। आप कोटेशन देखते होंगे। उन्होंने ये भी कहा है साथ में, लिख करके ही दिया है कि जिसको पता नहीं है, if unaware, अगर नहीं पता है तो आप चुका रहे हैं, मतलब भुगत रहे हैं, अगर पता है तो आप ग्रो कर रहे हैं, ये भी लिख के दिया है। हमारा चलना, खाना पीना, बैठना उठना, बिजनेस करना, बातें करना, चुगली करना, गुस्सा करना, एक्सरसाइज करना, ये सब पे कंपाउंडिंग लगता है। और कहीं विस्फोट हो जाए, क्रोध का विस्फोट आप सोच रहे होंगे सीधा मर्डर तक पहुंच जाता है। स्टार्टिंग में सब सेम लगता है, लेकिन धीरे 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 बातें इकट्ठी रहती कर होती रहती हैं, लोग ऐसे ही क्रिमिनल बन जाते हैं। नेगेटिव कंपाउंडिंग। आई पर्सनली, मेरे को ये फील होता है मेरी 42-43 की एज में कि जो भी मैंने सक्सेस प्राप्त किया या जो भी मैंने फेलियर प्राप्त किया, ध्यान से सुनिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, वो सब मुझे रिजल्ट के बाद ही पता चला। रिजल्ट से पहले पता नहीं चलता आपको, रिजल्ट के बाद पता चलता है कंपाउंडिंग में। ये याद रखिएगा कि हुआ क्या है मेरे साथ असल में, फिर आप एनालिसिस करते हैं। और every one has taken result, सबने, आप सब ने कभी ना कभी कंपाउंडिंग का रिजल्ट ज़रूर लिया होगा। या तो लैंड में लिया है, आपके पिताजी, बाप, दादा, परदादा ने कोई ज़मीन खरीदी होगी, बहुत महंगी होगी होगी, या वेल्थ में आपने लिया होगा, पाई पाई जोड़ा होगा पैसा, कंपाउंडिंग किया होगा, या फिजिकल में डेली 20, 25, 30, 50 पुशअप मारे होंगे, आपकी हेल्थ इंप्रूव की होगी, 30 मिनट्स का वॉक किया होगा तो कंपाउंडिंग मिलेगा, या सक्सेस हुए होंगे या फेलियर हुआ होगा। सब ने कंपाउंडिंग का कहीं ना कहीं से ज़रूर आपने रिजल्ट ज़रूर लिया ही लिया है। देखिए, अगर बैड हैबिट्स की बात करें तो मैं एक उदाहरण देता हूँ नेगेटिव हैबिट कंपाउंडिंग की। सबसे पहले जब आदमी सिगरेट पीता है, फूक फूक के पीता है, पेट के अंदर नहीं खींचता है, बस फूकता है स्टाइल के लिए। लेकिन जब उसका एंड रिजल्ट कंपाउंडिंग का आता है तो उसके फेफड़े जो है वो पूरे के पूरे ख़राब हो चुके होते हैं। दारू लोग पीते हैं शुरू में ढक्कन से, एक ग्लास पानी में एक ढक्कन, बस कुछ नहीं होगा मेरे भाई, ले लो। और जब पी लेता है आदमी, लास्ट में अल्टीमेट कंपाउंडिंग क्या होता है, पूरा का पूरा लीवर, किडनी, पेट सब, आंतरी सब सड़ जाता है। ये नेगेटिव इफेक्ट ऑफ कंपाउंडिंग है, सोचो कितना खतरनाक है। अब बात कर लेते हैं इन्वेस्टिंग में कि ठीक है सर, ज़िंदगी के बारे में आपने बताया, इन्वेस्टिंग में हम कंपाउंडिंग का कैसे बेनिफिट लगे। आज इंडिया के अंदर में मैं मानता हूं कि हम लोग सब आदमी यंगस्टर्स बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो मैं ज़्यादा यंग भी नहीं पकड़ूंगा, ज़्यादा बूढ़ा भी नहीं पकड़ूंगा। मैं पकड़ता हूं कि आपकी एज जो है वो थर्टी इयर्स की आपकी एज है, तीस साल मिडल एज होने को हो, साठ साल में रिटायरमेंट हो जाओगे, बचा टाइम तीस साल। एक बहुत स्मॉल हैबिट आपको डेवलप करनी है कंपाउंडिंग के लिए, पच्चीस सौ रुपया महीना। मैं समझता हूँ कि ये कोई मिडिल क्लास भी अफोर्ड कर सकता है। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ महीना आपको हर महीने डालना है स्मॉल कैप में। स्मॉल कैप ETF इंडेक्स में आप डाल सकते हो, या अगर डर लग रहा है तो बारह सौ पचास डाल दीजिए निफ्टी में और बारह सौ पचास आप डाल दीजिए स्मॉल कैप टू फिफ्टी में, ठीक है, ETF में। जब जब रेड हो तब तब आपको ख़रीद लेना है, महीने में उतना ही डालना है। तो क्या रिजल्ट आएगा कंपाउंडिंग का, चलिए एक बार चेकआउट कर लें एक बार हम लोग। तो मैं कंपाउंड इंटरेस्ट के कैलकुलेटर पे जाता हूँ और मैं यहाँ आपको रिजल्ट शो करने की कोशिश करता हूँ। मैंने क्या बोला आपको, पच्चीस सौ रुपया हमने हर महीने डाला, एटीन परसेंट का मैंने सी ए जी आर लिया है, क्योंकि स्मॉल कैप में डालेंगे तो एटीन परसेंट आ ही जाता है। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया बीस बाईस तक दे रहा है, एटीन परसेंट मान के चलते हैं। थर्टी इयर्स टाइम स्पैन, जैसा कि मैंने बोला थर्टी के आप है। एस्टिमेट जो रिटर्न आपको मिलेगा वो तीन लाख अंठावन हज़ार रुपया मिलने वाला है। मैं नीचे शो कर दे रहा हूँ आपको, यहाँ आप क्लियरली देख सकते हैं। एस्टिमेट आपको जो मिलेगा वो तीन करोड़ अंठावन लाख रुपया। ये पच्चीस सौ रुपया आपकी जो है नेक्स्ट जनरेशन और प्लस आपका रिटायरमेंट एज, रिटायरमेंट एज के बाद आने वाली ज़िंदगी राजा महाराजा जैसी और आपकी नेक्स्ट जनरेशन को सुधार सकती है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। तो इस तरीके से आप छोटी-छोटी हैबिट्स करके कंपाउंडिंग का बेनिफिट आप ले सकते हैं और अपनी आप ज़िंदगी को बदल सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो से कुछ नया ज़रूर सीखने को मिला होगा। अगर सीखने को मिला है तो मेरे चैनल को ज़रूर आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करो और बेल नोटिफिकेशन को आप ज़रूर ऑन कर दीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी नॉलेजफुल वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care और अपना ख्याल रखिए। Thank you friend.